ठीक है बेटा, आगे देखते हैं। आप कहते हैं कंडीशंस क्या क्या है कॉम्पोजिशन स्कीम की। If a registered person desires to opt for composition scheme then there are many parameters which can be classified broadly into the following. पहला क्या है, कह रहा है एक तो टर्नओवर लिमिट होती है यहाँ पे, पर्सन कौन सा आदमी है जो इसमें नहीं आ सकता वो यहाँ पे लिखा हुआ है, और कौन कौन सी कंडीशन और रेस्ट्रिक्शंस हैं जो कि रूल फाइव में लिखी गई हैं। ठीक है, तो तीन चीजें हैं बेटा। तो पहले हम क्या देखते हैं, हम पहले देखते हैं कि टर्नओवर क्या क्राइटेरिया इसके अंदर क्या है, पहले हम वो देख लेते हैं। ठीक है, ये कहता है as per notification number this of this, छोड़ दो इस चीज को बेटा, a registered person whose aggregate turnover in the preceding financial year, क्या लिखा हुआ है, in the preceding financial year did not exceed 1.5 crore. अगर आपकी टर्नओवर पिछले साल में डेढ़ करोड़ से ज्यादा नहीं गई है तो will be eligible to opt for payment of tax under the composition scheme. अगर आपकी टर्नओवर पिछले फाइनेंशियल ईयर में डेढ़ करोड़ से ज्यादा नहीं गई है तो आप इसका बेनिफिट ले सकते हैं। However, the aggregate turnover in the preceding financial year shall be 75 lakhs in case of an eligible person. अब एलिजिबल पर्सन कौन सा है, जो कि मेरा अरुणाचल प्रदेश में है, मणिपुर में है, मेघालय में है, मिजोरम में है, नागालैंड, सिक्किम, त्रिपुरा एंड उत्तराखंड में है। तो मेरी टर्नओवर बेटा कितनी है, डेढ़ करोड़ की, और अगर आप एलिजिबल टैक्स पेयर पर्सन हैं तो आपकी लिमिट पचहत्तर लाख रुपए की है। ठीक है, क्लियर है बेटा? एक बार देखिए टेबल को, समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? एक बार टेबल देखिए, समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है बेटा? देखिए, यूनियन टेरिटरी कोई सी भी हो, स्टेट कोई सा भी हो, असम, हिमाचल, सबको लेकर के मेरी लिमिट जो है वो डेढ़ करोड़ की है। लेकिन अगर ये वाले स्टेट्स है मेरे, तो कॉम्पोजिशन के लिए मेरी, मेरी लिमिट 75 लैक्स की है बेटा। ठीक है, तो कॉम्पोजिशन के लिए मेरी लिमिट 75, सॉरी गलत है ये, सॉरी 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 सॉरी, This is 75 lakhs, ठीक है, दिस इज 75 लैक्स। अब कहता है कि टर्नओवर निकाली कैसे जाएगी, ये वाली टर्नओवर। अब आप बोलोगे सर आपने पहले तो बताया था एग्रीगेट टर्नओवर कैसे निकालते हैं, यहाँ पे बेटा थोड़ा सा अलग है क्योंकि ये पूरा कॉन्सेप्ट ही अलग है, ठीक है। This is the totally different concept, clear. ये वो कॉन्सेप्ट नहीं है कि नो, क्योंकि देखो ये देखा जाए तो बिल्कुल पूरे लॉ को ये बाईपास करता है। अगर आप इस सेक्शन की वर्डिंग पढ़ेंगे ना जो लॉ में लिखी हुई है, उसमें लिखी हुई है notwithstanding anything contained in the act, उसमें ये लिखा हुआ है, ठीक है। देखिए क्या कहता है, all taxable supplies of goods and services, पहली चीज सारी टैक्सेबल सप्लाईज को लेना है, एग्जेम्प्टेड सप्लाईज ये भी लेनी है, एक्सपोर्ट ऑफ गुड्स सर्विसेज वो भी लेना है, और इंटर स्टेट सप्लाई भी हमें लेनी है, ठीक है बेटा, हमें इंटर स्टेट सप्लाई भी लेनी है। और ये हमें पता है बेटा कि टर्नओवर हम पूरे पैन नंबर के हिसाब से निकालते हैं, और हमें पता है कि हमारा जो GST नंबर होता है वो पैन नंबर के बेसिस पे हमें मिलता है। तो देखा जाए तो पूरी इंडिया में जितना काम आपका हो रहा है सारा काउंट किया जाएगा, ठीक है। अब कहता है कि इसमें से क्या-क्या हटा देना है। ऑफ कोर्स जो हम टैक्स होता है वो तो हम काउंट वैसे भी नहीं करते बेटा, जितना भी टैक्स होता है वो तो हम कभी काउंट नहीं करते हैं ना। Value of inward supplies on which tax is payable under RCM. Of course जो हम सप्लाई जिसपे हम टैक्स पे कर रहे हैं बट वो आरसीएम में पे कर रहे हैं उस पर हम काउंट नहीं करते, और जो टैक्सेस होता है वो भी हम कभी भी काउंट नहीं करते हैं बेटा, ठीक है। अब कहता है कौन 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 से लोग इसको, अ, ऑप्ट नहीं कर सकते। पहले हमने देखा था टर्नओवर, फिर था कि कौन नहीं ले सकता। देखिए persons who can not opt for composition scheme, पहला क्या है, he is engaged in the supply of services other than supplies referred to in clause B of paragraph of 6 beyond the limit specified in the second provision of this. Hmm. हाँ सॉरी, देखिए, सो अगर देखिए आप कोई सप्लायर ऑफ सर्विसेज हैं other than supplier of food articles, खाने वाले सामान को छोड़ के अगर आप कोई सप्लाई सर्विसेज कर रहे हैं of value not exceeding 10% of turnover in the state and UT in the preceding financial year और 5 लाख whichever is higher. अगर आपकी टर्नओवर का 10% और 5 लाख रुपए इसमें से जो भी ज्यादा नंबर है अगर आप वो कर रहे हैं तो फिर आपको कॉम्पोजिशन का बेनिफिट नहीं मिलेगा, ठीक है बेटा।
अगर आप कोई ऐसे बिजनेस में एंगेज्ड हैं, सप्लाई ऑफ गुड्स और services which are not leviable, uh, to tax under the CGST act. Of course अब जब बिजनेस जिस एक्ट में एप्लीकेबल, एक्ट आपके ऊपर एप्लीकेबल ही नहीं है तो इसका बेनिफिट क्यों लोगे आप? आप ले ही नहीं पाओगे। मतलब आप खुद ही नहीं सोचोगे कि मैं लूँ, बट गवर्नमेंट ने उसको मना कर दिया है खुद अपनी तरफ से भी। He is engaged in making any inter state outward supplies of goods और सर्विसेज। क्लियर है? अगर आप एक स्टेट से दूसरे स्टेट में सप्लाई कर रहे हैं तो भी आपको इसका बेनिफिट नहीं मिलेगा। ये हमने पहले कवर कर लिया था बेटा। कहाँ गया? ये रहा। दिल्ली टू मुंबई नहीं होगा, आप नहीं ले पाएँगे, ठीक है। लेकिन अगर आप दिल्ली में भी बिजनेस है आपका और मुंबई में भी बिजनेस है आपका, तो टर्नओवर दोनों की काउंट की जाएगी, ठीक है। हम्म। He is engaged in making any supplies of goods or services through the electronic commerce operator. हम पहले ही पढ़ चुके हैं बेटा, इको वाले बंदे के लिए भी ये नहीं है, ठीक है। He is manufacturer, ध्यान से पढ़ना, he is manufacturer of such goods as may be notified by the government on the recommendation of the council. अगर कोई ऐसा है कि स-, काउंसिल ने बोला है कि ये वाले गुड्स पे कॉम्पोजिशन नहीं मिलेगा, तो गवर्नमेंट उसको बोल सकती है कि आप लोगों को ये नहीं मिलेगा, ठीक है, इसका बेनिफिट मतलब। और अगर आप एक कैजुअल टैक्सेबल पर्सन हैं या फिर आप नॉन रेजिडेंट टैक्सेबल पर्सन हैं, आप लोग भी इसका बेनिफिट नहीं ले सकते हैं, ठीक है बेटा। अब देखिए बेटा, दो चीजें होती हैं कि या तो कोई अनरजिस्टर्ड पर्सन होगा जो इसके अंदर रजिस्ट्रेशन अप्लाई करेगा, या फिर वो रजिस्टर्ड पर्सन ऑलरेडी होगा और वो इस स्कीम के लिए अप्लाई करेगा, ठीक है। पहली चीज क्या है कि पहले आप अनरजिस्टर्ड पर्सन हैं, इसके लिए अप्लाई कर रहे हैं, आप रजिस्टर्ड पर्सन हैं, आप स्कीम के लिए अप्लाई कर रहे हैं, ठीक है। क्या कहता है? कहता है, अम, ये बेटा वैसे थोड़ा सा मोर और लेस ऑपरेशनल पा-, पार्ट है, अगर आप चाहो तो छोड़ भी सकते हो, कोई ज़रूरत नहीं है इस चीज़ की कि किस फॉर्म में क्या करना है, कैसे करना है, like, uh, not relevant to your, uh, syllabus. अब बेटा बोलते आती है बात, रेट क्या लगेगा। रेट देखिए, कहता है अगर मैन्युफैक्चरर हो आप, अगर आप मैन्युफैक्चरर हो तो आपका रेट है एक परसेंट, आपका रेट है एक परसेंट। कैसे? Point five C G S T, point five S G S T, ठीक है, अगर आप मैन्युफैक्चरर हो। Supplier making supplies Food और any other article of human consumption और एनी ड्रिंक, ढाई परसेंट, ढाई परसेंट which is five percent. देखा जाए तो बेटा ये जो होते हैं वो रेस्टोरेंट वगैरह, ये रेस्टोरेंट की बात कर रहा है, मैं अगर आपको सही सही बताऊं तो ये आपकी रेस्टोरेंट की बात कर रहा है। तो यहाँ पे रेट क्या आ गया आपका, इधर रेट आ गया आपका फाइव परसेंट, नॉर्मल में एक परसेंट। अगर कोई ट्रेडर है, ट्रेडर बिजनेस सामान खरीदता है और बेच देता है, खरीद रहा है बेच रहा है, खरीद रहा है बेच रहा है, तो रेट भी बेटा आपका एक परसेंट है। ठीक है, ये रेट शायद आपको याद रखने पड़ सकते हैं, शायद नहीं, ये रेट आपको याद ही रखने पड़ेंगे। क्यों? क्योंकि ये पूछता है एग्जामिनर आपसे, क्योंकि यहाँ पे स्पेसिफिक चीज़ें हैं, ठीक है, तो ये आपसे पूछेगा। कोई डाउट है बेटा इसमें अभी तक मुझे बता दीजिए, कॉम्पोजिशन में कोई डाउट, levy में कोई डाउट, कलेक्शन में कोई डाउट बता दीजिए। एग्जाम्पल बेटा कर लेना ये, ठीक है, कोई डाउट हो मुझे बता देना, हम क्लास में डिस्कस कर लेंगे। अब हम इसकी देखते हैं वैलिडिटी कितनी होती है। जब कंडीशन सेटिस्फाई हो जाती है बेटा, ठीक है, ये आपको मिलेगा। कोई नई डिक्लेरेशन आपको हर साल देने की ज़रूरत नहीं होती है, ठीक है। और जब अगर आपकी टर्नओवर क्रॉस कर गई, मान लो डेढ़ करोड़ से आपकी टर्नओवर एक करोड़ पचपन लाख हो गई, तो आप इस स्कीम से बाहर हो जाते हैं। आपको हर साल कोई डिक्लेरेशन देने की ज़रूरत नहीं है, और जब तक आप सारी कंडीशन को मीट करते रहेंगे आप इसका बेनिफिट अवेल कर सकते हैं। ठीक है बेटा, अगर आप इसको इस स्कीम से बाहर आना चाहते हैं, सात दिन के अंदर बताइए, आप स्कीम से बाहर आ सकते हैं। Tax as per normal taxation आपके ऊपर लगना शुरू हो जाएगा जैसे आप स्कीम से बाहर आएंगे। आप इनपुट का बेनिफिट ले सकते हैं और आप अपनी मर्जी से भी इसको इससे बाहर आ सकते हैं। तो मान लो आपने नॉर्मल टैक्स रेट चार्ज कर लिया अठारह परसेंट, ठीक है, आप स्कीम से बाहर आ जाएंगे। आपने आप आपने आईटीसी को क्लेम कर लिया, आप स्कीम से अपने आप बाहर आ जाएंगे, ठीक है। और आप चाहो तो खुद भी स्कीम से अपने आप बाहर आ सकते हो, ठीक है बेटा। तो ये हमारा पूरा का पूरा हमारा था levy and collection of GST. इसके अंदर कोई भी डाउट हो बेटा बता देना, हम डिस्कस कर लेंगे क्लास में भी और ऑफलाइन भी। आप लोग टेलीग्राम का पार्ट हैं ही ग्रुप का, वहाँ पे भी हम डिस्कस कर सकते हैं, क्लास में भी डिस्कस कर सकते हैं हम। तो इसको भी एक बार बेटा प्लीज़ देख लेना, कुछ भी डाउट हो हम क्लास में डिस्कस कर लेंगे। और अब हम आगे मिलेंगे हमारे नए चैप्टर की तरफ।